रक्षाबंधन केवल एक त्योहार नहीं है, या रक्षाबंधन में इस्तेमाल होने वाला ये लाल धागा केवल एक धागा नहीं है, ये रिश्तों को पिरोने का एक माध्यम है। और इस बार रिश्तों को भारतीयता के रंग में पिरोया जा रहा है। इस वक्त मैं आपको जो तस्वीर दिखा रही हूँ वो हर भारतीय के लिए गर्व करने वाली है, क्योंकि सेवा भारती ने शुरू किया है आत्मनिर्भर भारतीय। ये जो आप महिलाएं देख रहे हैं ये गड़िया लोहार समाज की है, जिन्हें महाराणा प्रताप के वंशज कहा जाता है, जिन्होंने उनके लिए औजार बनाए और उनके हाथ मजबूत किए। और अब ये राखियां इन्हीं गड़िया समाज की महिलाओं के हाथों द्वारा बनाई जा रही हैं। और लद्दाख में जो हमारे भारतीय सैनिक हैं, जिन्हें चीनी सैनिकों ने खदेड़ने की कोशिश की, लेकिन हमारे भारतीय सैनिकों ने बड़ी मुस्तैदी से उन्हें खदेड़ दिया। अब उन्हीं सैनिकों के हाथ मजबूत करेंगी ये गड़िया लोहार समाज की महिलाएं। इन लोगों से बात करते हैं, आप किस तरह से ये जो राखियां बना रही हैं, कितना आपको गर्व लग रहा है कि आप ये सैनिकों के लिए बना रही
हमें बहुत ज़्यादा, हमारे फौजी भाई है जो देश के लिए जंग लड़ रहे हैं, ये हम उनके लिए बना रहे हैं, हमें बहुत अच्छा लग रहा है।
हैं? तो ये राखियां आपको पहले बनानी आती थी कि ये झटपट सीख ली?
ये नहीं, पहले नहीं आती थी, ये सेवा भारती वालों ने हमें सिखाया है, हमें ये रोजगार दिया है। हम बहुत परेशान थे कोरोना की वजह से।
यानी रोजगार भी नहीं था आपको, इस माध्यम से मैम रोजगार भी मिल गया, ये भी कहा जाए?
हाँ जी, बोले।
जी
जी।
बताइए।
हाँ, रोजगार मिल गया और हम मन्नत कोई पता नहीं।
कितना आप लोग मुश्किल भरा समय था और अब जो आप काम कर रही हैं, कितना गर्व है?
बहुत अच्छा लग रहा है हमें।
बहुत ज़्यादा गर्व है हमें, तो अच्छा लग रहा है कि हम कुछ कर सके देश के लिए। ये अच्छा लग रहा है हमें और रोजगार भी मिल गया है हमें।
तो आप देख रही हैं ये जो राखियां बना रही हैं, ये आप देख सकते हैं, ये जो छोटे छोटे आप चीज़ें देख रहे हैं, जो मोती हैं, जो कागज़ है, ये सारा चीनी सामान हुआ करता था पहले। 6,000 करोड़ का जो कारोबार था वो था राखी का, जिस पर पूरी तरीके से चीनी समाज ने कब्जा किया हुआ था। लेकिन इस बार ये कोशिश की जा रही है कि भारतीय समाज की तरफ से कि स्वदेशी या फिर लोकल फॉर वोकल को ही बढ़ावा दिया जाए, और काफ़ी हद तक वो आप देख भी रहे हैं, लाल धागे में पिरो रही हैं ये मोतियाँ, और ये जो मोती हैं वो रिश्तों को भी पिरो रही हैं। और एक और महिला इस वक्त हमारे साथ हैं जो सेवा भारती से जुड़ी हुई हैं। मैम, किस तरह से जो इसका फीडबैक है, कैसे आ रहा है, कितने ऑर्डर्स अभी तक मिल चुके हैं?
देखिए, हम सेवा भारती का काम है सिखाना और रोजगार क्या मतलब रोजगार के लिए तैयार करना। हम इन्हें तैयार करते हैं। ये ऑर्डर का तो अन्य क्षेत्र देखते हैं, हमारा काम है इनको बस दक्ष करना और इनसे बनवाना।
और अभी जो फौजी भाइयों के लिए हमारे पास आया कि फौजी भाइयों के ये राखी बननी है, तो आज इस बस्ती में 2500 के लगभग इन्होंने कहा है कि हम 2 दिन में बना के दे देंगे राखी।
और Delhi में ऐसी बहुत सी बस्तियां हैं जहां गड़िया समाज के लोग रहते हैं। सबको ना सिर्फ रोजगार मिला बल्कि जो आत्मनिर्भर भारतीय है उसका भी सपना साकार होने जा रहा है। एक सवाल मुझे लगता है हमारे दर्शकों के मन में होगा कि आखिर ये राखियां हम ले कहाँ से?
ये राखियाँ दो विषय हैं, हमें कोशिश करनी चाहिए कि जितनी भी हम राखियाँ खरीदें वो हमारे हिंदुस्तानी मिट्टी की हो, हमारे हिंदुस्तानी हाथ की बनी हो, हमारे हिंदुस्तानी सामान की बनी हो। क्योंकि आप समझ सकते हैं, एक कोई दुश्मन है, एक तरफ से हमें धोखा देता है, चीट करता है, उसी का हम सामान खरीदें और उसको पैसा दें, ये कहीं तक भी न्यायोचित नहीं है, नैतिक भी नहीं है। हमें हर दुश्मन से लड़ना है और जो चाइना जैसा जो दुश्मन है जिसने हमेशा धोखा दिया, इतिहास उसका साक्षी है, लेकिन आज हम संभले हैं, आज पूरा देश खड़ा हुआ है, हमारे अपने यशस्वी प्रधानमंत्री
तो लें कैसे लोग इसे, लें कैसे? क्या ये बाजारों में उपलब्ध हो जाएगी ऐसा?
बिल्कुल उपलब्ध हैं। अभी हमने 40 बस्तियों में हमारी ऐसी राखियां बन रही हैं, पूरे Delhi में बन रही हैं। आप समझ लीजिए 10 लाख राखियां अभी तक हम दे चुके हैं मार्केट में। और व्यक्तिगत जारी सेवा भारती के 300 केंद्र हैं Delhi में, हर केंद्र पर ये राखियां उपलब्ध हैं।
तो यानी हर भारतीय इस बार ठान चुका है कि चीन को झुकाना है और वो कहीं ना कहीं झुका के भी रहेगा। और इसी सोच से रक्षाबंधन के त्योहार से ही क्यों ना शुरू किया जाए, इसलिए भारतीय समाज आगे बढ़ रहा है और अलग-अलग समाज से ये अपील कर रहा है कि वो स्वदेशी का सामान खरीदें और चीन को मुंह तोड़ जवाब दें। कैमरामैन कालीकांत झा के साथ दिव्या अग्रवाल, Delhi news 24।